साल 1998 में काले हीरन के शिकार को लेकर 5 अप्रैल को जूदपूर कोर्ट में फैसला आ चुका है सभी लोगों की निगाहे सलमान पर आने वाले फैसले पर ठीकी हुई थी बॉलेवुड के भाई जान सलमान खान अपने दरिया दिली की वज़ह से भी जाने जाते हैं और यही वज़य है कि उनके फैंस उनके लिए दुआ कर रहे थे कि उन्हें राहत मिल जाए लेकिन ऐसा नहीं हुआ सलमान खान को दोशिक करार दिया गया है सलमान समेत से फली खान, तबू, निलम और सुनाली बेंदरे इस मामले में लिप थे लेकिन सलमान को छोड़कर बाकी सभी को कोट ने बरी कर दिया गया है आपको बता दें मीडिया रेपोर्ट्स की माने तो सलमान खान को दो साल की सजा सुनाई गई है इसका मतलब साफ है कि अब सलमान अपने घर जा सकते हैं और उन्हें आगे की रणनीती बनाने के लिए समय भी मिल सकता है यही हम आपको बता दें कि कोट के सुनवाई के लिए सलमान खान अपनी दोनों बेहनों और अपने बौडी गार्ड शेरा के साथ आये थे जैसे ही सलमान को जजने दोशी करारा था उस दोरान सलमान की बहनों ने अपने भाई के साथ जो किया वो आपको हैरान कर देगा दरसर बताया जा रहा है कि जब जजने सलमान को दोशी करार दिया था तो सलमान बहुत ही भावुक हो गए थे सल्मान की बेहने उन से बात करने की कोशिश कर रही थी वहीं सल्मान उन्हें कोई जवाब नहीं दे रहे थे वहीं जब सल्मान को जज ने दो साल की सजा सुनाई और ये साफ कर दिया कि अब उन्हें राहत सकती है तो उसी वक्त देखा गया कि जमानत मिलते ही सल्मान खान भावुक हो गए और उनकी बहन अलवीरा और अर्पिता की भी आँखों में आँसू देखे गए फैसला मिलते ही अलवीरा ने अपने भाई भाई को गले लगाया है अलवीरा की आँखों में खुशी के आँसू साफ साफ दिखाई दे रहे थे